बूर्णिंग विडियो में आपको रुद्र पुर्याग के संदर में कुछ बाते बताई सैव धर्म और जैन धर्म के बार में थोड़ी बहुत बाते हम लोगों ने आप लोगों से शेयर की तो हम नेक्स टाइम सीधे आजाते हैं रुद्र पुर्याग जिल्ले के सबसे उत्तर में इस्तित केदारनाथ पर केदारनाथ मंदिर को समझने से पहले या उसके चारो तरब जितने भी रिलिजियस स्पोर्ट है उसको बहतर तरीके से समझने से पहले एक बार हम केदारनाथ की वास्तिकला को जान ले मतलब केदारनाथ का जो मंदिर है उसका स्ट्रक्चर किस तरह से है वो कोन सी सेली का है उसमें क्या क्या चीज़े है तो हम लोग जैसे आपको स्क्रीन पे दिखा रहे हैं कि केदारनात मंदीर कैसे बना और किस किस का मतलब कौन-कौन से कौन-कौन सी सहलिया उसमें है तो हम लोग जानते हैं और आप लोग भी जानते हैं कि समुद्रतल से इसकी मैक्सिमम हैट जो है 3584 मीटर है तो जब भी हम समुद्रतल से हैट मापते हैं तो हम हमेशा हमने अपने देश में चन्ने से मापते हैं यह बार एक्जाम में question पूछा भी जाता है कि समुद्रतल से उचाए कहां से मापी जाती है तो समुद्रतल से उचाए हम हमेशा कहां से मापते हैं चन्नई से चन्नई कोस्टल एरिया है जो कि आपका यह कोरूमंडल तट वाला एरिया है गोदावरी से लेके कहा तक नीचे हमारी तक का जो पूरा कोस्टल एरिया है वो कोस्टल एरिया कोरूमंडल तट कहलाता है चल यह ठीक है तो जब हम 3584 मीटर की उचाय पे सैव धर्म का जो हिमाले में सबसे बड़ा तीर्थ है उसको देखते हैं तो यहां पर हम केदारनाथ के संदर्व में बहुत सारी चीज अधिया हो मिडल इंडिया हो या साउफ इंडिया हो उस वहां के भूबागों में जो मंदिर बने हैं उनकी जानकारी हमें होनी चीए तब हम केदारनाथ की वास्तों कि बारे में भी बहतर तरीके से समझ सकते हैं तो भारित में मंदिर निर्मान की तीन प्रमुक सेलिया है आप लोग जानते ही हो नागर सहली है बेसर सहली है और द्रविर सहली है नागर सहली जो की पूरे नौर्थ इंडिया में है केदारनाद भी नागर सहली में बना है हिमाइले सहले के बिंध्यान चलता जितने भी मंदिर होंगे सारे के सारे मंदिर नागर सहली के बने है अब इ इसलिए इस नागर सलि को हम कत्युरे सलि भी कहते हैं, कही चीज़े हम इसमें देखेंगे, पहले चर्चा करते है हम लोग नागर सलि की, तो मंदिर निर्मान की जो हमारे पास लास्ट डेट है जो मतलब प्रिवियस टाय में पहले जो मंदिर निर्मान था मौरेकाल से शुरू हुआ मौरेतरकाल में थोड़ा एक्स्पोर हुआ और गुप्तकाल में मंदिर निर्मान ने अपने चरम को छुआ चाहे वो नागर सेली हो, चाहे बेसर सेली हो, या धर्विट सेली हो तो जैसे हमने आप लोगों को बताया कि हिमाले सेले के बिंध्यानचल तक बिंध्यानचल जो कि आपका मध्यवरत देश में पड़ेगा, मिडिल इंडिया में पड़ेगा उत्तर भारत और दक्षिन भारत के बीच जो वाटर डिवाइडर है, वो बिंध्यानचल है तो हिमाले सेले के बिंध्यानचल तक जो मंदिर निर्मान की सेली थी, मंदिर निर्मान को बनाने की एक विशेज कला थी, वो नागर सेली थी नागर का म्तब होता है नगर मतब पहले इस मंदिर को नगरों में ही बनाया जाता था तो नौर्थ इंडिया में आप जितने भी मंदिर देखते हैं जैसे हमने यहाँ पे बना रखा है खजुराहा हो गया, कोणार को हो गया जगनात-पुरी हो गया ये सारे के सारे मंदिर नागरसैली में बना है, केदारनाद में नागरसैली में बना है, खास सिंटम से हम देखते हैं, जब हम नागरसैली को देखते हैं, तो नागरसैली की सबसे खास जो विसेस्ता होती है, कि मंदिर को बनाने से पहले एक चबूतरा बनाया जाता है, जब नागर सैली की खास विसेश्टा है, जब भी मंदिर को बनाया जाएगा, चेश फिट की मतब एक उची दिवार रहेगी, जिसको जगती कहा जाता है। उसके बाद एक छोटा सा और लेयर हो सकता है, उस लेयर को हम कहीं कहीं सभा भी मिलता है, इसको अंग्रेजी में जगती ही कहा जाता है, देन उसके बाद यह मंदिर निर्मान का प्रोसेस होता है, वो सुरू होता है, तो देखो जब भी नागर सैली, नागर सैली के जो मंदिर होंगे उन मंदिरों का जो गर्भगरा है गर्भगरा जहां पर मुख्य मूर्थी होती है जहां पर भगवान की मूर्थी वह गर्भगरा हमेसा स्क्वाइर shape का होता है जिसे हम केदार्नाथ के अंदर जब आप जाओगे हम लोग केदार्नाथ मंदिर की वास्तवकला को पढ़ ले उसका architecture पढ़ ले कि कैसे बनाया करके जब भी आप लोग यह मंदफ है जब आप अंदर इंट्री करोगे तो यहां पर जो भगवान शीव का जो गर्बगर है केदार्नाथ का जो गर्बगर है वो गर्बगर square shape का है square shape के साथ वो ऐसे करके जाएगा और ऐसे करके top bottom पे चले जाता है जैसे यह है यहां से यह मंदिर कर्व होते हुए जाता है तो यह वाला जो पार्ट है इसको सिखर कहा जाता है नागर साली की खास भी सिखता है और इसी सिखर को नागरी भी कहा जाता है जैसे जैसे यह मंदिर उपर शंक कौन के शेप का उपर उपर के तरफ जाएगा तो उपर के तरफ जाने पर इस पर एक राउंड शेप ह अभी हम आपको यहां पर दिखाएंगे एक राउंड शेप होता है और उस राउंड शेप को हम आमलक कहते हैं इस आमलक को फिर लकडी पत्थर या उन चीजों से ढखा जाता है जैसे केदार्नात मंदिर में जब अभी उसका एनिमेशन आपको हम यहां पर दिखाएंगे तो इसको कंकड लकडी या पत्थर इन चीजों से ढख ढग दिया जाता है और उसके उपर फिर कलस की स्थापना की जाती है कलस स्थापित करने का मलतब यह है कि मंदिर प्राण पर तिश्टित हो चुका है जब भी हम यहां पर केदार्नात मंदिर को देखते हैं जो कि नागर स कासरी होगा कि टोटल लेंध जो मतलब टोटाल इसकी लमबाई है मंदिर 1 172 फिट है टीक है और चोड़ाई है वह 80 फिट है और के दार्नात मंदिर का घृंस और나 porta ребята के जो दिवारे हैं जो मंदिर हैं जू दिवारे करीब बार फुट चौड़ीब बार फुट मोटाई लिए भी है तो नागर सैनी की हम ये खास बास दिखते हैं नागर सैनी में मुख्य रूप से हम लोग क्या देखते हैं मंदिर एक चबूतरे पे होता है और मंदिर का जो गर्बगर होता है वो स्क्वाइर शेप का होता है और जो मंदिर जब को नीचे से आधार से उप्टॉप की तरफ जाता है तो वह बिलकुल कोन के आकार का हो जाता है और वहां पर एक round shape होता है और उसी round shape के ठीक नीचे भगवान की मूर्थी या भगवान को प्राण प्रतिशित किया जाता है जिसको हमने आम लग का है यह आम लग आम लग के उपर फिर हम ल तो यहां पर आप लोग एनिमेशन में देख सकते हैं कि कैसे के दारनात मंदिर को बनाया गया है यह मंदिर ग्रेनाइट के पत्थरों से बना है और इंटरलोकिंग सिस्टम से बना है तो आप लग यहां पर देख सकते हो कि कैसे बना है आपको ग्रेनाइट के पत्थर जुड σ 엄unden cash जाती है टो ये सारी परक्रिया हम इसके अंतरगत देखते हैं केदारनात का जो आर्केट्टर। अर्केटटर इ greatly है उसके अंतरगत देखते हैं तो कभी कभी हमारी जो हमारे जो हमने सह सिर्फिय वहें हुए अप्स नारच वालबु और गोरी यो घ्रखिती व है कर दो नंगर्स खंडवाद अपनी अपनी आपने चरम कोच्वा तो यहां पर जब हम देखते हैं कि कत्यूरियों नागर सैली में जो थोड़ी हेर बदल की वो यह है कि चत्रयुक्त और सीधे सिखर वाले तो जब भी हम कत्यूरिक आलिन मंदिरों को देखते हैं तो उन मंदिरों में हमको दो इस्टक्चर देखने को मिलते हैं जैसे छत्र युक्तु को पेगवड़ा भी कहा जाता है और शिकर युक्तु. छत्र युक्तु मंदिर बहुत जादा important है आपके एक्जाम के लिए. जब भी आपके just example के लिए केदारनात हो गया, गोपेसुर हो गया, देवलगण के मंदिर, रानी हाट के मंदिर, important, तो इनके जो ये मंदिर है वो शिखर युगते हैं जो कैदारनात है गोपिशोर है देवलगड है राणी हाथ है बागे सोर है लाखामंडेल है इनका जो शिखर के ठीक अपर आपको एक छत्र टाइप का स्ट्रक्टर मिलेगा जो यहां पर कत्यूरी कला के दो टाइप को तो दो तरह के जो कत्यूरी मंदिर सेली है वो दो तरह के एक छत्र युक्त पैगोडा जिसकी लिस्ट में अभी बताया आपको और दूसा है शिखर युक्त तो इस तरह से हम देखते हैं कि भारत में मंदिर निर्मान की तीन प्रकिरिया थी उन तीन प्रकिरियाओं में से नागर सेली पूरे उत्तर भारत में है और दरविट सेली आपका पूरे साउथ इंडिया में चलता है जैसे कि हमारा ये दक्कन प्लेट्यू है दक्षिन भारत का जो पठार वाला इलाका है यहां पर बेसर सेली चलती है बेसर सेली जो है नागर सेली और दरविट सेली का मि बने लोरा और एहुए यह जो मंदिर है बेसरशेली में और साथ इंडिया में जो ठिरुपति है महाबूलिपुर्म है यह दर्विट सैली के है तो उत्रा खंडे में नागर शैली केamourा ह 나타ンे जैसे सेली है उसमें जगती होगा ठीक है उसमें जो मंदिर होगा वो कौन शीप्ट का होगा मतलब जो बेश से लेके उपर और खास बाद मंदिर का जो प्रविश द्वार है मंदिर के प्रविश द्वार से पहले नागर सेली में मंडब होता है और इसी मंडब में हवन प्राण हवन हो गया और पूझा बाट सारी चीजे होती है कभी कभी ये मंदब दो भागों में बटा रहता है इसको मंदब और दो सा उप मंदब بھی कहते है सारी GEDARS नाध के दार्नाथ में भी मंदब है पहले गरब गरब में जाने से पहले जो मंदिर का आगे वाला भाग है ये वाला भाग केदारनाथ का ये मंडब कहलाता है देन इसके बाद गर्भगरा आएगा तो ये नादर सैली की विसेशता है तो जब हम दर्विट सैली को एक्जामों में पूछ लिया जाता है दर्विट सैली क्योंकि मंदिरों की खास विसेशता ये होती है कि मंदिर जितना भव्य मंदिर होगा उससे ज़्यादा भव्य उसका गोपुरम होता है मंदिर का जो सिखर होगा वो प्रैमिट के आकार का होगा और सीडी नुमा इस्टक्चर का होगा ठीक है जैसे आप रगुनाद मंदिर को देख लिए ना साउथ इंडिया में महाबुलिकपुरम और ब्रजश्वर और तुरुपुति बाला जी को देखिए उनका जो सिखर होता है उनका सिखर सीडी नुमा होता है पिरामिट के सीव का होता है यहाँ पर जो गोपुरम है गोपुरम की भव्यता से ही मंदिर की भव्यता मतला हाइलाइट होती है जितना मंदिर भव्य होगा उतना है जादा गोपुरम नागर सैली में नहीं मिलता है केदारनाथ के आगे आगे आपको गोपुरम नहीं देखोगे केदारनात के मंदिर के आगे जस्ट मंडब होता है और उसके बाद परिकर्मा इस्तल होता है नागर सैली में ठेक है तो यहाँ पर खास चीज देना है जो नागर सैली और दर्विट सैली में जो खास डिफ्रेंस है और डिफ्रेंस ये है कि नागर सैली में गोपुरम नहीं होता है, जैसे केदारनाथ के आगे गोपुरम नहीं है, लेकिन द्रविट सैली में जो महावली पुरम है, तिरुकती है, ब्रदेश्वर है, इनके आगे गोपुरम होता है, मन्दिर जितना भव्य होगा, मन्दिर का गेट उससे और जादा भव्य होगा तो गोपुरम की भव्यता जो है मंदिर की भव्यता को दिखाती है जैसा कि हम लोगों ने अभी नागर सैली के बार में बहुत सारे चीज़े देखे मैं उन चीज़ों को एक बार फिर से क्लियर कर देना चाहता हूं नागर सैली को जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमाराई सेले की बिंध्यान चल तक ठेक है वहां तक जितने भी मंदिर है सारे के सारे मंदिर आपके नागर सैली में बने होंगे जिस चबुत्रे पर बनेगा के दारनात का जो चबुत्र रहा है चेपीट का है यह जगति कहलाएगा उसके उपर मंदिर बनाया जागा मंदिर के परवेश से पहले मंडब दन मंडब के बाद गर्बदर इसी गर्बदर में बगवान शिव का ट्रेंगल सेप का तिरभुत के आकार का शिवलिंग है मतलब प्रतीक है और इसके ठीक उपर यह गोल वाला जो है यह आमलक है आमलक के उपर चत्रयुक्त जो कट्यूरी सहली की एक खास स्टाइल है कट्यूरियों की जो नागर सहली में दो चीजे हैं वो एक चत्रयुक्त है और दूसा क्या है सिखर है मैंने आपको चत्रयुक्त मंदि ये सभी ऐसे मंदिर है जिन मंदिरों के उपर आपको इस तरह का छत्र दिखेगा दन छत्र के उपर कलस दिखेगा ठेक है और खास बात जो हमारा केदारनाथ मंदिर है केदारनाथ मंदिर की उचाय कितनी है लगबग समुदरतल से कितना बताया था मैंने 3584 ठेक है 358 8 का आधा 4 याद हो गया 3 5 5 3 8 8 का आधा 4 3 508 मीटर कहा से समधर दुद से लंबाइं बता रिखी मैंने इसकी मतलब आधार से लेकि उपड़ तब कितना नंबा है, कितना चोड़ा, इसकी दिवारे कितनी चोड़ी है, बार फिर चोड़ी है, ग्रिनायट के पत्तरों को इंटरलोकिंग करके बना आए गया, ये लैंध फो कितनी है, ये सारी बात बता दिए और ये क्या है, प्रिवेंस द चले जाओ वास्पिताल बहुत ज्यादा उचाहे पर है और यहां पर जो चोड़ा बारी ताल है या इसको गांधिस रोवर भी हम इसको कहते हैं इसमें अभी आप जाओगे तो यहां पर कभी पानी रहता है कभी नहीं रहता है तो अक्टूबर नौंबर में जाओगे तो बि कभी लबालब रहता है बाद में इन दो तालों को हम विसेस तोर से हाइलाइट करेंगे जो यह 3584 मीटर की उचाए पर केदारनाथ है अब इस इस पेस का नाम केदारनाथ के से पढ़ा इसके बारे हमने केदारनाथ की वास्तोकरा को देखा यह जो एरिया है इस एरिया के ब परन के में इस बात का साफशा किया गया है कि कभी सत्यूग में कोई एक केदार नाम का राजा था उस केदारना'm के राजा ने इस भूभाग पे तपिश्या कि दी पीछे तीन पहाड़े, एक्जाम में पूजा चाता है, खर्चा खंड, भरत खंड और केदार खंड, केदार नाथ किन तीन परवतों के बीच में है, खर्चा खंड, भरत खंड और केदार खंड, और लेंध उचके कितनी, समुद्र तल से 3584 मीटर, ठीक है, कभी-कभी इसको पूस लेता है, तो उस राजा केदार के नाम पर ही इसका नाम केदार नाथ पढ़ा, उसने यहां पर भगवान शिव की तपश्या की थी, और उसी के नाम पर इस चेत्र का नाम क्या पढ़ा, केदार का नाथ, अर्था केदार जिसने भगवान शिव की तपश्या की थी, उ पर पिछ पर फिर इसाने शुर महादेव का मदेव का मन्दिर तो यही पर के दार्नाथ के जश्चम में पीछ़ बस पास्ट पिच्चम में इसानेश्वर महादेव का मंदिर है तो कई सांटिस्ट लोगा पर सोरी कई भूव एग्यानिक लोग और कोई बहुत सारे वास्तुकला के बिसे सगे यह मानते हैं कि यह मूल मंदिर नहीं है जो औरिजिनल मंदिर था इसके पीछे था उसको हम इसाने स्वर कहते यह बाद में बनाया गया किसने बनाया क्या बनाया बाद में चर्चा करेंग पूरा गलीशिर है और गलीशिर का पानी यहाँ पर रिस्क्या आता है तो यहाँ पर पूरा एरिया क्या बन जाता है दलदल युक्त भूमी नमी युक्त भूमी आपको जैसे हम वहाँ पर देखते हैं जैसे कही जगा पर हम लोग देखते हैं कि केदार का मलतब उबजाव भूमी भी है पानी भी है पानी नहीं कोटिल्य ठीक यह जो पुराने हमारे बिद्वान लोग है तो केदार भूमी का अर्थ किससे जोड़ते हैं केदार भूमी का अर्थ उबजाव भूमी से लगाते ह तो केदार का मलतल मुख्य दलदल से लगा जाता है और हो गहाँ मोगा इस जगह का नाम कई चीजों से पड़ा है तो ब्रह्माइवर्तपुराण का नीद फाने हो गया और भृष लिनोह रिंडी न लोगों हम deconstruct 언 War तो अवराल खुज भी हो लेकिन हम केदार के कॉंसेट को समझ गे केदार का एक कॉंसेट दलदल वाला एरिया और दूसरा हरा अरी मनतलब जो हरी जमीन है उपजाव जमीन है इससे हम लगाते हैं तो जब भी हम केदारनाथ को पढ़ेंगे तो केदारनाथ का हम लोग थोड़ा background देखा था उसका architecture देखा नागर सैनी में निर्मित हुआ था और दूसरा वासुकी ताल और चोड़ाबारी ताल इन दो तालों को याद रखना है चोड़ाबारी ताल तो आपको याद होगा वासुकी ताल तो वासुकी ताल और चोड़ लाद की बात करते हैं तो थोड़ा पुड़ादानों में देखते हैं, पॉड़ाने कताओं के उन्मसार केदारनाथ मंदीर का अंदिर मांड़ंगों के द्वारा की आगया था। कुछ लोग ऐसा कहते कि पाँड़ंगों के जो वंसच समापत होती है केदारनाथ मंदिर का जो रिकंस्ट्रक्शन है वो रिकंस्ट्रक्शन आपका संक्राचार के द्वारा किया गया तो आज भी जब केदारनाथ मंदिर के पीछे पहले उतकरन किया गया जो पत्थरों का धेड़ था जब उसको हटाए गया बैक साइड में केदार संक्राचारी के समाधी में यही है महापंडित रहुल संकरतियानान कहते हैं कि इसका टाइम प्रियड है यह जो मंदिर है इस मंदिर का टाइम प्रियड 1130 से 1230 के मद्धि है तो सभी लोगों का अपना कॉंसेप्ट पहां अब इग्जक्त मालूम नहीं कि मंदिर का लेकिन ट् साथ डबराल जी का यहां पर कॉंसेप्ट बहुत अच्छा है डबराल जी कहते हैं कि यह मंदिर करीब पांचवी या छटी सदाबदी की है उनको यहां पर भोटियाओं का एक भोटिया बुमे लिपी का एक वो भी मिला था एक प्रस्तर लेक मिला था इस मंदिर में कई सारे अभी लेक मिले थे लेकिन यहां पर घी का लगातार घी पूजा पाट तेल होने से मतलब लगातार पूजा पाट और घी चंदन का लेप होने से यहां पर जो अभी लेक है शिला लेक है वो सब मिड़गे आभी जब केदार ना जाओगे तो उसका जो यह जगती है जो सीड इसको 11-12 सधी की मानते हैं तभी हम इसको इससे कनेक्ट कर देते हैं कत्युर्य से कनेक्ट कर देते हैं और दूसरा जो हमारे शुपरसाद डबराल जी है डबराल जी के एकॉर्डिंग ये पांच भी छटी सदावधी का बना हुआ है तो इन सभी चुजों को हम ओर लेते हैं नेक्स वीडियो में हम थोड़ा केडारनाथ को और ज्यादा gereal करेंगे केडारनाथ के चारो त्वर जो भी रिलिजिस पॉइंट है जो भी धार्म के स्थाल है जित बहुत सारे कुंड़े है इसके अगल बगल उन सब के चर्चा करेंगे केडारनाथ को अभी परकारार करें नेक्स वीडियो में हम वासुकी ताल को वासुकी ताल हो गया चोरावाडी ताल हो गया और इसके अगर वगर जो रुदिर कुंडे है शिव कुंडे है हन्सु कुंडे है ततार रेतस कुंडे है और इशान कुंडे है सिरी सिला है बहुत सारे स्पॉट के दरनाथ के अगर उस चीज़ को लेंगे ठेक है चलो ठेक है नाक्स वीडियो में बिलते हैं